हेलो एवरीवन, आज की इस क्लास में Sociology के इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चंस के बारे में बात करने वाले हैं। एंड क्लासेस स्टार्ट हो इससे पहले आप सभी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। अगर आप NET, JRF, PGT, GIC या फिर ASSISTANT PROFESSOR एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं Sociology से, तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहाँ से अपनी स्टडी को कंप्लीट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में उन सभी वीडियोस के फोल्डर्स मिल जाएंगे, आप वहाँ से उन वीडियोस को देख सकते हैं। बस कुछ ही देर में क्लास स्टार्ट होने वाली है। आप सभी इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। एक अभी आप शाम पाँच बजे क्लास देख रहे हैं Sociology की, रात में आठ बजे भी क्लास होती है Sociology की, और उसमें प्रश्नों का जो स्तर रखा गया है वो आपके नेट एग्ज़ाम के साथ साथ ASSISTANT PROFESSOR एग्ज़ाम के लिए रखा गया है। ठीक है, तो आप उस क्लास को भी ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, चलिए शुरू करते हैं। प्रश्न है, किसके अनुसार नाभिकीय परिवार समाज की एक आधारभूत संरचनात्मक इकाई है? ऑप्शंस है Roger and Harris, F Vogel, Leech, MacIver. यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। सही क्या हो जाएगा यहाँ पर? सही विकल्प क्या होगा? इनमें से किसके अनुसार नाभिकीय परिवार समाज की एक आधारभूत संरचनात्मक इकाई है? तो यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? Right answer Roger and Harris होगा। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रश्न है, समाजशास्त्र का जन्म स्थान पूछा जा रहा है, क्या है? America, France, England, Germany options हैं। समाजशास्त्र का जो जन्म स्थान है वो क्या है? तो यहाँ पर क्या होगा? आपको पता होगा फ्रांस, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। ठीक है, बी यहाँ पर राइट है। और समाजशास्त्र के जनक की बात आती है तो अगस्त कॉम्ट है समाजशास्त्र के जनक। अगस्त कॉम्ट ने समाजशास्त्र शब्द से पहले सोशल फिजिक्स इस शब्द का यूज़ किया था, सामाजिक भौतिकीय शब्द का यूज़ किया था। फिर 1838 में इन्होंने समाजशास्त्र शब्द दिया है। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, सामाजिक परिघटना को समझने में निम्न में से कौन प्रकार्यात्मक उपागम नहीं अपनाता है? सामाजिक परिघटना को समझने के लिए इनमें से किसने प्रकार्यात्मक उपागम का प्रयोग नहीं किया है, ये पूछा जा रहा है। ऑप्शंस है Alexander, Kingsley Davis, Robert King Merton, Habermas. तो यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा हेबरमास। ठीक है, हेबरमास होगा ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अलेक्जेंडर की बात आती है तो ये नव प्रकारवाद के जनक है। किंग्सले डेविस ने अपने सभी अध्ययनों में संरचनात्मक प्रकार्यात्मक उपागम का प्रयोग किया था। प्रकार दुष्प्रकार की बात मर्टन ने की है। ठीक है, तो यहाँ पर डी हो जाएगा सही। प्रश्न देखिए यहाँ पर क्या दिया गया है, इस दृष्टिकोण की वकालत किसने की है कि समाजशास्त्र का अध्ययन क्षेत्र दैनिक जीवन की सहज बुद्धि है? ये किसके अंतर्गत आएगा? प्रकारवाद, संरचनावाद, परिघटनावाद या फिर विनिमय सिद्धांत?
तो यहाँ पर विकल्प सही क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा परिघटनावाद, ठीक है, परिघटनावाद हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है, किसने इंग्लैंड की जेलों में बंद अपराधियों का अध्ययन सामाजिक सर्वेक्षण विधि से किया? ऑप्शंस है White, John Howard, P V Young, Green यहाँ पर ऑप्शंस है। इनमें से किसने इंग्लैंड की जेलों में बंद अपराधियों का अध्ययन सामाजिक सर्वेक्षण विधि से किया है? सही क्या होगा यहाँ पर? राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? जॉन हॉवर्ड होगा। जॉन हॉवर्ड ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। साक्षात्कार मूल रूप से सामाजिक अंतरक्रिया की एक प्रक्रिया है। अब यह तर्क किसका है? Goodhart, Kingsley Davis, Mead, Spencer यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। साक्षात्कार मूल रूप से सामाजिक अंतःक्रिया की एक प्रक्रिया है, यह इनमें से किसका कहना है? सही क्या होगा? सही यहाँ पर होगा किंग्सले डेविस। किंग्सले डेविस की एक पुस्तक है ह्यूमन सोसाइटी, मानव समाज, इंपॉर्टेंट बुक है, इसे याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, अब यहाँ पर मिलान करना है और अभी एक क्लास भी हुई थी सोशल रिसर्च से रिलेटेड, अभी जल्द ही कुछ ही दिन हुए हैं जब क्लास हुई थी सोशल रिसर्च से रिलेटेड mcqs कराए गए थे। और यहाँ पर सही क्या होगा? ऑप्शन बी होगा। मौखिक की बात करें तो इसमें लोगों के ज्ञा-, लोगों का ज्ञान आ जाएगा। सर्वे की बात करें तो परिणात्मक आंकड़े हो जाएंगे। प्रतिचयन की बात की जाए तो समग्र का प्रतिनिधित्व और इकाई का गहन अध्ययन केस स्टडी के अंतर्गत आएगा। ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा। अब यहाँ पर बुक्स दी गई हैं, देखकर बताइए सही क्या होगा। सारी बुक्स बताई गई हैं, सही क्या होगा? मैडनेस एंड सिविलाइजेशन की बात की जाए तो ये फूको की हो जाएगी। Capitalism and modern social theory, ठीक है, ये पुस्तक किसकी हो जाएगी? एंथोनी गिडेंस की हो जाएगी। Writing and difference, writing and difference किसकी हो जाएगी? देरिदा की। स्ट्रक्चरल एंथ्रोपोलॉजी लेविस्ट्रॉस की। तो यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा, है ना, सी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा युग्म सही नहीं है? सामाजिक तथ्य दुर्खीम, ऐतिहासिक भौतिकवाद कार्ल मार्क्स, प्रस्तुति एवं भूमिका रॉल्फ टर्नर, बहुल परंपरा एस सी दुबे। सही नहीं है पूछा जा रहा है तो क्या हो जाएगा? गलत बताना है तो यहाँ पर होगा प्रस्तुति एवं भूमिका। टर्नर ने बात नहीं की है, ठीक है, टर्नर ने बात नहीं की है, लिंटन ने की है।
प्रस्तुति भूमिका इस पूरे टॉपिक को कंप्लीट कराया जा चुका है। प्रस्तुति और भूमिका से संबंधित जितनी भी अवधारणाएं हैं उनको क्लास में कराया गया है। इसका इसी नाम से आपको प्लेलिस्ट में फोल्डर भी मिल जाएगा। जितने भी चैनल से नए लोग जुड़ रहे हैं वे सभी प्लेलिस्ट जरूर चेक कर लीजिए। जितने भी क्लासेस हुई हैं अभी तक, जितने भी टॉपिक्स कंप्लीट कराए गए हैं उन सभी का फोल्डर बना दिया गया है, आपको प्लेलिस्ट में सभी मिल जाएंगे। ठीक है, सी यहाँ पर राइट होगा। लिंटन ने सबसे पहले प्रस्तुति भूमिका का व्यवस्थित तरीके से अध्ययन किया था। ठीक है, अब पूछा जाता है सबसे पहले किसने किया, तो लिंटन ने किया। किस पुस्तक में इन्होंने इसकी बात, इसके बारे में बात की है, तो पुस्तक का नाम क्या है, the study of man. Directly भी पूछ लिया जाता है, कभी-कभी इस तरीके से भी पूछा जाता है कि लिंटन ने अपनी किस पुस्तक में प्रस्तुति भूमिका की बात की है, तो द स्टडी ऑफ मैन है। फिर एक प्रश्न बनता है कि प्रस्तुति के दो प्रकार, अर्जित प्रस्तुति और प्रदत्त प्रस्तुति, ये किसने बताए हैं, तो लिंटन ने ही बताए हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, लोक संस्कृति की अवधारणा के प्रवर्तक हैं R Redfield, Parsons, R Radcliffe, Daniel Lerner options है। लोक संस्कृति की अवधारणा किसने दी है? सही क्या होगा? लोक संस्कृति की अवधारणा सही क्या होगा? सही यहाँ पर हो जाएगा रेडफील्ड। ठीक है, रेडफील्ड ने लोक संस्कृति की अवधारणा दी थी और इसके अलावा लोक समाज की अवधारणा भी इन्होंने ही दी है। ठीक है, लोक समाज की अवधारणा, लघु समुदाय की अवधारणा, ये भी इन्हीं की है। एग्जाम्स में अक्सर पूछी जाती है लघु समुदाय की अवधारणा, लोक समाज की अवधारणा। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, मिश्रित परिवार की अवधारणा से संबंधित है। ऑप्शन है पार्सन्स, लिंटन, बर्गेस, मर्डॉक। मिश्रित परिवार की अवधारणा किसने दी है? सही क्या होगा यहाँ पर? सही होगा जीपी मर्डॉक। जीपी मर्डॉक ने मिश्रित परिवार की अवधारणा दी थी। अब यहाँ पर देखिए, पूर्व औद्योगिक परिवार से पूछा जा रहा है संबंधित कौन है। पूर्व औद्योगिक परिवार की अवधारणा किसने दी? Parsons, Goode, C M Arensberg, Durkheim options हैं। तो यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? एरेंसबर्ग हो जाएगा, सी एम एरेंसबर्ग, सी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, द्वितीयक विचलन की अवधारणा Edwin Lemert, Elliott and Merrill, Durkheim, Marx options है। द्वितीयक विचलन सही क्या होगा? द्वितीयक विचलन की अवधारणा किसने दी है? एडविन लेमर्ट ने। न केवल द्वितीयक विचलन बल्कि प्राथमिक विचलन की भी अवधारणा इन्होंने ही दी है। यानी कि विचलन के दो प्रकार, प्राथमिक विचलन और द्वितीयक विचलन किसने बताए हैं? लेमर्ट ने बताए हैं, इसे याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, प्रजनन परिवार की अवधारणा के प्रवर्तक हैं Murdoch, Goode, Leach, Warner options है। प्रजनन परिवार सही क्या होगा? प्रजनन परिवार की अवधारणा किसने दी है?
तो यहाँ पर हो जाएंगे वार्नर, ठीक है। वार्नर ने नाभिकीय परिवार के दो प्रकार बताए थे, एक जन्ममूलक, दूसरा प्रजनन मूलक। जन्ममूलक जिसमें कि व्यक्ति का जन्म हुआ होता है, ठीक है, व्यक्ति का जन्म होता है, ऐसे परिवार में उस व्यक्ति के माता-पिता और उसके भाई-बहन होते हैं। दूसरी ओर प्रजनन मूलक परिवार की बात की जाए तो ऐसा परिवार का निर्माण व्यक्ति अपने विवाह के बाद करता है और इस परिवार में पति-पत्नी के साथ-साथ उनके अविवाहित बच्चे रहते हैं, ठीक है, क्लियर। चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न है, निम्न में से विसंस्कृतिकरण अवधारणा के प्रवर्तक हैं। ऑप्शंस दिए गए हैं Yogendra Singh, M N Srinivas, D N Majumdar, S L Kalia. विसंस्कृतिकरण की अवधारणा किसने दी है? Yogendra Singh, M N Srinivas, D N Majumdar, S L Kalia यहाँ पर ऑप्शंस हैं। तो राइट क्या हो जाएगा यहाँ पर? राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी एन मजूमदार, ठीक है। डी एन मजूमदार ने विसंस्कृतिकरण की अवधारणा दी थी। और केवल अगर पूछा जाए संस्कृतिकरण की अवधारणा किसने दी है, तब यहाँ पर श्रीनिवास हो जाएंगे। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, प्रदर्शनात्मक उपभोग की अवधारणा संबंधित है। वेबलेन, कोहेन, शुम्पीटर, होम्स यहाँ पर ऑप्शंस है। प्रदर्शनात्मक उपभोग की अवधारणा इनमें से किसने दी है? सही क्या होगा? सही यहाँ पर होगा वेबलेन, ठीक है, वेबलेन ने दी है, ए यहाँ पर राइट होगा। बहुनाभिकीय सिद्धांत की अवधारणा किसने दी है? Parsons, Harris and Ullman, Burgess, Karl Popper यहाँ पर ऑप्शंस हैं। बहुनाभिकीय सिद्धांत, राइट आंसर क्या होगा? बहुनाभिकीय सिद्धांत किसका है? हैरिस एंड उलमैन का है, ठीक है, बी यहाँ पर राइट होगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। अब यहाँ पर बताना है निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है। प्रत्यक्षवाद अगस्त कॉम्ट, समग्र संस्था गॉफमैन, सैनिक समाज स्पेंसर, मिथ्या चेतना सोरोकिन। बताइए, समय नहीं लगना चाहिए, सब आगे कराया जा चुका है इससे पहले वाली क्लासेस में। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? मिथ्या चेतना सोरोकिन का नहीं है, कार्ल मार्क्स का है ये, ठीक है। मिथ्या चेतना, जिसने कार्ल मार्क्स वाली वीडियो देखी होगी ना, उनके जो सारे सिद्धांत है बताए गए, उसमें अवधारणा ये जो मिथ्या चेतना है इसके बारे में भी बताया गया है, ठीक है। डी यहाँ पर सही होगा और कार्ल मार्क्स के नाम से ही आपको प्लेलिस्ट में फोल्डर भी मिल जाएगा, तो आप देख सकते हैं जिन्होंने भी नहीं देखा है। अब यहाँ पर प्रश्न है निम्न में से फैलाव की अवधारणा है किसकी? M N Srinivas, S C Dubey, Oscar Lewis, A C Meyer यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। फैलाव की अवधारणा किसकी है? फैलाव की अवधारणा इनमें से किसकी है? एम एन श्रीनिवास, ठीक है, एम एन श्रीनिवास की है, ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। एम एन श्रीनिवास की अवधारणा जो कि प्रमुख है संस्कृतिकरण की, दूसरी प्रभुत्व जाति की है, तीसरी आधुनिकीकरण, फिर चौथे नंबर पर आती है पश्चिमीकरण की, धर्मनिरपेक्षीकरण। ये सारी अवधारणाएं किसने दी हैं? एम एन श्रीनिवास ने दी है, याद रखिएगा, एग्जाम्स में पूछी जाती हैं। प्रश्न है निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? प्रभु व्यक्ति एस सी दुबे, प्रभु समुदाय ए सी मेयर, प्रभु क्षेत्र ए सी मेयर, अर्ध प्राथमिक समूह कूले। सही नहीं है ये पूछा जा रहा है, यानी कि गलत बताना है। चलिए बताइए, बताइए सही क्या होगा? बी होगा, प्रभु समुदाय, ठीक है, एसी मेयर का नहीं है, ठीक है, एसी मेयर का नहीं है, रॉय बर्मन का है, ठीक है, रॉय बर्मन का है, ये रॉय बर्मन की ये अवधारणा है, ठीक है। एक सेकेंड यहाँ पर वो कर रहा, ठीक है, रॉय बर्मन की ये अवधारणा है। चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न है अनिवार्य समूह की अवधारणा से संबंधित है। बोटोमोर, जिन्सबर्ग, कूले, वार्ड ऑप्शंस है। अनिवार्य समूह की अवधारणा किसने दी है? अब जब आ, आ, सोशल ग्रुप यानी कि सामाजिक समूह इस टॉपिक को कंप्लीट कराया गया था तो वहाँ पर आ, समूह की जो अवधारणाएं थी, समाजशास्त्रियों के जो समाजशास्त्रियों ने जो समूह के प्रकार बताए उन सभी को क्लास में बताया गया था। तो वहाँ यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं बोटोमोर, जिन्सबर्ग, कूले, वार्ड। अनिवार्य समूह की अवधारणा पूछी जा रही है, किसकी है? देखिए वार्ड ने समूह के दो प्रकार बताए थे, ठीक है, ऐच्छिक समूह और दूसरा अनैच्छिक समूह। अनैच्छिक समूह को अनिवार्य समूह कहा जा सकता है। ऐच्छिक समूह में सदस्यता आ, क्या होती है, ऑप्शनल होती है, और अनिवार्य में तो आपको पता ही है, ठीक है। तो अनिवार्य का अनैच्छिक समूह ऐसे करके भी पूछते हैं, ठीक है। तो ये वार्ड का है। चलिए आगे चलते हैं। अब यहाँ पर देखिए बताना है कौन सा सही नहीं है, अवधारणाएं दी गई हैं। संस्कृतिकरण एम एन श्रीनिवास, पश्चिमीकरण एम एन श्रीनिवास, लौकिकीकरण एस सी दुबे, आधुनिकीकरण एम एन श्रीनिवास। देखिए सही नहीं है ये पूछा जा रहा है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर बताइए? लौकिकीकरण होगा, ठीक है, लौकिकीकरण होगा यहाँ पर। ये एस सी दुबे की नहीं है, ये श्रीनिवास की है। लौकिकीकरण मतलब धर्मनिरपेक्षीकरण की अवधारणा, ठीक है। तो यहाँ पर एम एन श्रीनिवास हो जाएंगे सही। प्रश्न है निम्न में से कौन सा युग्म सही है? आशीषी समाज, इवांस प्रिचार्ड, द्वितीयक संस्था किंग्सले डेविस, प्राथमिक समाजीकरण कूले, शीर्षी समाज समनर। सही है पूछा जा रहा है, ये ध्यान रखिएगा। क्या होगा? आशीषी समाज की अवधारणा इवांस प्रिचार्ड ने दी है। द्वितीयक संस्था की अवधारणा की बात होती है तो यहाँ पर पार्सन्स होंगे, ठीक है। पार्सन्स ने द्वितीयक संस्था की अवधारणा या संस्थाकरण की अवधारणा, ठीक है, ये दो अवधारणाएं पार्सन्स की थी। प्राथमिक समाजीकरण की बात आती है तो ये भी अवधारणा पार्सन्स की ही है। प्राथमिक समाजीकरण की अवधारणा भी पार्सन्स ने दी है। और जो शीर्ष समाज है, ठीक है, ये भी किसका हो जाएगा? इवांस प्रिचार्ड का हो जाएगा, ठीक है। इवांस प्रिचार्ड, शीर्षी समाज और अशीर्षी समाज, ये इवांस प्रिचार्ड का है। हाँ, समना नहीं होगा, ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। चलिए आगे देखते हैं। अब यहाँ पर प्रश्न है, वास्तविक संदर्भ समूह की अवधारणा किसकी है? मर्टन, ऑटो क्लाइनबर्ग, हाइमैन या फिर इनमें से कोई नहीं। वास्तविक संदर्भ समूह, संदर्भ समूह की बात सबसे पहले किसने की थी? हाइमैन ने की थी। समाजशास्त्र में संदर्भ समूह की बात किसने की है? मर्टन ने की है। यहाँ पर वास्तविक संदर्भ समूह की बात हो रही है, अवधारणा किसकी है? ऑटो क्लाइनबर्ग की है। ऑटो क्लाइनबर्ग ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा। सहभागी समाजीकरण की अवधारणा से संबंधित कौन है? White, H Mead, Malinowski, Vroom and Selznick options हैं। सहभागी समाजीकरण की अवधारणा इनमें से किसकी है? राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? सहभागी समाजीकरण की अवधारणा किसकी हो जाएगी? ब्रूम एंड सेल्जनिक की हो जाएगी। डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी यहाँ पर राइट होगा। समाजीकरण इस टॉपिक को भी कंप्लीट कराया जा चुका है। समाजीकरण क्या है? एक सीखने की प्रक्रिया है। दूसरा, इसकी विशेषता सर्वप्रमुख क्या है? ये व्यक्ति के पूरे जीवन भर चलती है, ठीक है, जीवन भर चलती है तो इसमें गतिशीलता पाई जाती है, ठीक है। महत्वपूर्ण अवस्था क्या है समाजीकरण की? बाल्यावस्था से किशोरावस्था महत्वपूर्ण अवस्था मानी जाती है। इन सभी बातों को ध्यान में रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न है, सात्म्यकरण की अवधारणा किसकी है? Robert Park, Linton, Lerner, Ghurye options है। सात्म्यकरण की अवधारणा पूछी जा रही है, किसकी है? किसकी हो जाएगी सात्म्यकरण की अवधारणा? रॉबर्ट पार्क की। ए यहाँ पर सही हो जाएगा। प्रश्न है, मूलभूत संस्कृति की अवधारणा, Linton, Lerner, Davis, Kardiner options है। मूलभूत संस्कृति की अवधारणा के प्रतिपादक कौन है? सही क्या होगा? सही यहाँ पर लिंटन हो जाएगा, ठीक है। मूलभूत संस्कृति है, मूलभूत व्यक्तित्व नहीं है, मूलभूत संस्कृति की अवधारणा लिंटन हो जाएगा यहाँ पर सही। प्रश्न है, और संस्कृति यानी कि कल्चर, इस टॉपिक को भी कंप्लीट कराया गया है। आइए यहाँ पर देखते हैं। प्रश्न है, किसने लिखा है कि ऐसी कोई वस्तु नहीं है जो अछूत को पवित्र कर सके, वे लोग अपवित्र ही जन्म लेते हैं, वे जीवन प्रयत्न अपवित्र बने रहकर ही मर भी जाते हैं। ऑप्शंस दिए गए हैं K M Panikkar, K M Munshi, Bhimrao Ambedkar, Mumtaz Ali Khan. सही क्या होगा यहाँ पर? सही यहाँ पर क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा भीमराव अंबेडकर, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, किसी औद्योगिक समाज का ढांचा होता है, न्यू लोकल निवासगत ढांचा, बाईलोकल निवासगत ढांचा, पेट्रिलोकल निवासगत ढांचा या फिर मैट्रिलोकल निवासगत ढांचा। किसी औद्योगिक समाज का ढांचा कैसा होता है, इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है?
तो यहाँ पर विकल्प सही हो जाएगा ए। ठीक है, न्यू लोकल निवासगत ढांचा हो जाएगा ए यहाँ पर सही होगा। गोल गधेड़ोर किस जनजाति से संबंधित है? भील, नायर, टोडा, खरिया जनजातियां दिया गया है विकल्प में। सही क्या होगा, इनमें से किस जनजाति से इसका संबंध है? सही यहाँ पर क्या होगा? भील जनजाति। ठीक है, भील जनजाति है, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट है। अगस्त कॉम्ट ने समाज के अध्ययन को विभाजित किया है अर्ध संरचना, अति संरचना में, सामाजिक स्थिति विज्ञान, सामाजिक गति विज्ञान में, अंतः समूह और बाह्य समूह में, या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। सही क्या होगा? सही क्या होगा यहाँ पर? सामाजिक स्थिति विज्ञान और सामाजिक गति विज्ञान में, बी यहाँ पर सही हो जाएगा। ठीक है, प्रश्न है, संदर्भ समूह व्यवहार के मुख्य आधार का निर्माण किससे होता है? ईर्ष्या से, तुलना से, तुलनात्मक अभावबोध से, या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। यहाँ पर सही क्या होगा? संदर्भ समूह, रेफरेंस ग्रुप, तुलनात्मक अभावबोध होगा यहाँ पर सी। मर्टन ने समाजशास्त्र में सबसे पहले संदर्भ समूह की बात की थी। इस अवधारणा का प्रयोग मर्टन ने किया था समाजशास्त्र में सबसे पहले। इन्होंने कहा था कि संदर्भ समूह व्यक्ति का एक ऐसा समूह होता है जिसका व्यक्ति सदस्य तो नहीं होता पर सदस्य बनना चाहता है। और इस संदर्भ समूह के निर्माण के उन्होंने दो आधार भी बताए थे। एक तो बताया था आकांक्षा को और दूसरा बताया था तुलनात्मक अभावबोध या सापेक्ष वंचना या सापेक्षिक वंचना। ठीक है, इसे याद रखिएगा, पूछा जाता है। प्रश्न है, निम्न विद्वानों में से किसने ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में हिंदू परिवारों का अध्ययन किया है? L N Ross, M S Gorhe, I P Desai, Irawati Karve. यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में हिंदू परिवारों का अध्ययन किसने किया है? सही क्या होगा? सही यहाँ पर होगा इरावती कार्वे। इरावती कार्वे होगा यहाँ पर सही। और इरावती कार्वे ने जाति व्यवस्था की दो मुख्य विशेषताएं बताई थी, एक तो अंतःविवाह और दूसरी परंपरागत व्यवसाय, इसे भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से क्या सही है? आइए देखते हैं। एक संस्था का कार्य परिवर्तित हो सकता है परंतु उसके पहले की अनेक भूमिकाएं जारी रह सकती हैं। संस्थात्मक स्थिति रखने वाले लोग आ जा सकते हैं। संस्थाओं में परिवर्तन धीरे धीरे नवीन तकनीकों को लागू करने से तथा नवीन समितियों को स्थापित करने से होता है, या फिर उपरोक्त सभी। सही पूछा जा रहा है, क्या हो जाएगा यहाँ पर? राइट क्या होगा यहाँ पर? राइट हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, निम्न में से कौन संस्था का प्रकार नहीं है? व्यवहारों पर नियंत्रण, स्थिति और कार्य का निर्धारण, निजी स्वार्थों की पूर्ति, सामाजिक एकरूपता में सहायता। संस्था का प्रकार नहीं है यह पूछा जा रहा है।
तो यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? निजी स्वार्थों की पूर्ति, ठीक है, सी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, निम्न में से किसने संस्कृति की परिभाषाओं का संकलन कर बताया है कि इस शब्द की 108 परिभाषाएं हैं? ऑप्शंस है MacIver and Page, Robert Bierstedt, Majumdar and Madan, Kroeber and Kluckhohn. यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? सही विकल्प क्या होगा? क्रोबर एंड क्लुकहॉर्न होगा, ठीक है, डी यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट है द स्टडी ऑफ मैन पुस्तक किसकी है? Anthony Giddens, Horton Hunt, Ralph Linton, Pareto. The study of man अभी बताया गया है। द स्टडी ऑफ मैन किसकी है? लिंटन की है। इस पुस्तक में इन्होंने लिंटन ने प्रस्थिति और भूमिका की अवधारणा दी थी। प्रश्न है, औपचारिक संबंध निम्न में से किन समूहों का लक्षण है? प्राथमिक समूह, द्वितीयक समूह, स्थानीय समूह या फिर स्थायी समूह। औपचारिक संबंध इनमें से किस समूह का लक्षण है? औपचारिक संबंध इनमें से किसमें देखने को मिलता है? द्वितीयक समूह में, ठीक है, बी यहाँ पर सही हो जाएगा। प्राथमिक समूह में अनौपचारिक संबंध पाए जाते हैं। प्रश्न है, कर्म का सिद्धांत हिंदू धर्म की किस पुस्तक में प्रतिपादित किया गया है? रामायण, उपनिषद, वेद, भगवत गीता। कर्म का सिद्धांत इनमें से किसमें देखने को मिलता है, किसमें किया गया है? तो सही क्या होगा? भागवत गीता, ठीक है, डी यहाँ पर राइट होगा। निम्न में से कौन सी जनजाति में सबसे छोटी पुत्री को धन संपदा का उत्तराधिकार मिलता है? जनजातियां देखिए कौन कौन सी दी गई हैं, टोडा जनजाति, खासी जनजाति, भील जनजाति या फिर इनमें से कोई नहीं। सबसे छोटी पुत्री को धन संपदा का उत्तराधिकार किस जनजाति में देखने को मिलता है? सही हो जाएगा खासी जनजाति, बी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, स्त्रीकरण व्यवस्था समान मूल्यों से उत्पन्न होती है, निम्न में से निम्न में से किसने कहा है? Kingsley Davis, Talcott Parsons, Melvin Tubman, Michael Young. स्तरीकरण व्यवस्था समान मूल्यों से उत्पन्न होती है, निम्न में से किसने यह कहा है? सही क्या होगा? सही राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा टॉलकेट पार्सन्स, ठीक है, टॉलकेट पार्सन्स यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुस्तक है white collar American middle classes. Options दिए गए हैं John H Goldthorpe, William Foote Whyte, C Wright Mills या फिर इनमें से कोई नहीं। White collar American middle classes किसकी पुस्तक है? सही हो जाएगा सी राइट मिल्स, ठीक है, C Wright Mills option C यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, जाति व्यवस्था पर प्रथम क्रमबद्ध अध्ययन किया गया था G S Ghurye, D N Majumdar, N K Bose, Radha Kamal Mukherjee option दिए गए हैं। सही क्या होगा? जाति व्यवस्था का पहला क्रमबद्ध अध्ययन इनमें से किसने किया है बताइए? बताया गया है सभी।
किसने किया है सबसे पहले व्यवस्थित तरीके से अध्ययन? जी एस घुरिये ने। छह विशेषताएं भी बताई हैं जाति व्यवस्था की। इससे संबंधित पुस्तक क्या है? Caste class and occupation. Caste class and occupation ये इनकी इससे रिलेटेड बुक है जिसमें कि उन्होंने कास्ट सिस्टम के बारे में बात की है। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है द इंडियन मिडिल क्लास पुस्तक के लेखक पूछे जा रहे हैं कौन है? S C Dubey, M N Srinivas, B B Mishra, R K Merton. The Indian middle class किसकी हो जाएगी पुस्तक? द इंडियन मिडिल क्लास किसकी हो जाएगी? बी बी मिश्र की हो जाएगी। सी यहाँ पर राइट होगा, ठीक है, सी यहाँ पर राइट है। जनजाति उत्थान के लिए पांच मूल सिद्धांत यानी कि पंचशील सर्वप्रथम प्रस्तुत किए गए। Verrier Elwin, N K Bose, Jawaharlal Nehru, Jaipal Singh. यहाँ पर सही क्या होगा? जनजातीय समाज इस टॉपिक को कंप्लीट कराया गया है। वहाँ पर जनजातियों से संबंधित जो सभी महत्वपूर्ण बातें थी, महत्वपूर्ण जो प्रश्न थे, उनको क्लास में कराया गया है। इसे ज़रूर देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है यह टॉपिक। और यहाँ पर सही हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। वेरियर एल्विन की जनजाति समाज से संबंधित नेशनल पार्क की अवधारणा है, राष्ट्रीय उपवन की अवधारणा इन्होंने दी है। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है भारत के अधिनियम में छठी अनुसूची का संबंध है अनुसूचित जनजाति से, अनुसूचित जाति से, अन्य पिछड़े वर्गों से या फिर अल्पसंख्यकों से। छठी अनुसूची का संबंध इनमें से किससे है? एसटी से, ठीक है, अनुसूचित जनजाति से। ऑप्शन ए यहाँ पर सही होगा। प्रश्न है अनुसूचित जाति जनजाति उत्पीड़न अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? 1950, 1955, 1961, 1989। बताइए कब ये पारित हुआ अधिनियम, अनुसूचित जाति जनजाति उत्पीड़न अधिनियम? 1950, 1955, 1961, 1989 दिया गया है, तो सही हो जाएगा 1989, ठीक है, डी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है अस्पृश्यता अपराध अधिनियम कब पारित किया गया? 1995, 1952, 1956, 1957। अस्पृश्यता अपराध अधिनियम कब पारित किया गया? और अस्पृश्यता का अंत ये अनुच्छेद किसमें है? 17। अनुच्छेद 17 में अस्पृश्यता के अंत की बात की गई है और यहाँ पर सही हो जाएगा आर्टिकल 55, ठीक है, वर्ष, सॉरी वर्ष पूछा गया ना, वर्ष अधिनियम का ये 1955 है, ठीक है, ए यहाँ पर सही हो जाएगा। प्रश्न है, पुस्तक है अ ट्राइब इन ट्रांजिशन, लेखक पूछे जा रहे हैं कौन है? घुरिये, वेरियर एल्विन, गुहा, मजूमदार ऑप्शंस है। अ ट्राइब इन ट्रांजिशन किसकी है ये पुस्तक? अ ट्राइब इन ट्रांजिशन किसकी हो जाएगी? मजूमदार की हो जाएगी और मजूमदार ने हो जनजाति पर अध्ययन किया था। चलिए लास्ट क्वेश्चन है, सदरलैंड ने श्वेत वसन अपराधी बनाने की प्रक्रिया के लिए उत्तरदायी माना तीव्र महत्वाकांक्षा को, अच्छे व्यापार की मांग को, विभिन्न संपर्क को या फिर बदला लेने की भावना को। सही क्या होगा?
सही क्या होगा यहाँ पर? क्राइम, अपराध, इस टॉपिक को भी कंप्लीट कराया जा चुका है। जहाँ एक और लोम्ब्रोसो का कहना था कि अपराधी जन्मजात होते हैं, वहीं पर इनकी बात का खंडन सदरलैंड ने कहा था, किया था और कहा था कि अपराध व्यक्ति जन्म से अपराधी नहीं होता है, बल्कि वह समाज में रहकर ही अपराधी गतिविधियों को सीखता है, अपराधी व्यवहार को सीखता है। यहाँ पर विभिन्न संपर्क होगा, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। तो आज की इस क्लास में बस इतना ही। आई होप ये आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you.